नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभव वन। मित्रों, रोज की तरह एक बार फिर हम लोग बात करेंगे 20 जनवरी के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2074 मास चल रहा है माघ का, तिथि शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है शतभिषा, योग है व्यतिपात और करण है गर। तो ये तो बात रही पंचांग की। अब चर्चा कर लेते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को आज अपनी आर्थिक स्थिति को संभालना पड़ेगा। रुपए पैसे खर्च करते समय बहुत ध्यान से, बहुत सावधानी से करें। जहां जरूरत हो, जहां आवश्यक हो, जिस काम को टाला नहीं जा सकता उन्हीं काम में पैसे लगाएं, अन्यथा आज पैसा रुपया खर्च ना करें, क्योंकि गंभीर आर्थिक संकट आगे आने वाला दिखाई दे रहा है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और किसी गरीब व्यक्ति को भरपेट भोजन करा सकें तो आपको लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। जो भी नुकसान की स्थिति है या आर्थिक संकट की स्थिति है उससे आप बच जाएंगे। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोग आज किसी भी काम में हाथ लगाएंगे उनको अपरंपार सफलता मिले, ऐसे योग आपके लिए बन रहे हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान विष्णु की पूजा आराधना आपके लिए बहुत आवश्यक होगी। ओम नमो नारायणाय मंत्र का 108 बार जाप करिए, दिन का लाभ लीजिए। धन का बहुत ज्यादा दिखावा करने से या फिजूल खर्च करने से बचिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए अगर आप कोई नया कार्य आरंभ करना चाहते थे, कोई नए बिजनेस व्यापार के लिए शुरुआत करना चाहते थे और एक अच्छे दिन का इंतजार कर रहे थे, तो ग्रहों के दृष्टि से आपके लिए आज का दिन बहुत शुभ बनता है। आज आप फायदा ले सकते हैं। भगवान गणेश की पूजा आराधना करके ओम गं गणपतये नमः बोल करके 108 बार काम को आरंभ करिए, श्री गणेश करिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों को आज गुस्सा बहुत आएगा, क्रोध बहुत आएगा। यूं तो आप बहुत ठंडे दिमाग के होते हैं, लेकिन आज बहुत उत्तेजना रहेगी। अपने इस एग्रेशन को थोड़ा सा कंट्रोल करिए, नहीं तो प्रॉब्लम आपके लिए ही बनेगी, आपके ही काम थोड़ा सा प्रभावित होंगे। ओम शांताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके मन को, मस्तिष्क को, यानी दिल और दिमाग दोनों को शांति प्रदान करेगा। अगर प्रॉपर्टी या उसके अलावा कहीं शेयर्स इत्यादि में इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग है तो अभी थोड़ा सा इंतजार करिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों को आज की दिनचर्या में बहुत करीबी व्यक्ति की वजह से कोई बड़ा आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है या कोई विश्वासघात की स्थिति सामने आ सकती है। तो सोच समझ करके किसी व्यक्ति को साथ में लेकर के किसी काम के लिए या बड़ी डील के लिए जाइए, क्योंकि आपका काम वो आदमी की वजह से बिगड़ेगा। ओम द्वैमात्रयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। आज की तिथि में अगर आप ट्रेवल ना करें लॉन्ग डिस्टेंस का तो ज़्यादा अच्छा, यानी लंबी दूरी की यात्रा पर आज आपको नहीं जाना चाहिए।
कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आज की दिनचर्या में पूजा पाठ, धर्म कर्म की स्थिति आपके लिए ज़्यादा अच्छी बनती है। आज आपका मन उसमें ज़्यादा लगेगा तो खुद अकेले भी जा सकते हैं और परिवार के साथ किसी मांगलिक कार्यक्रम का भी आयोजन आप किसी अनुष्ठान का भी कर सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए हनुमान जी की पूजा आराधना आपके लिए बहुत अच्छी लाभकारी होने वाली है। शेयर बाजार में आप इन्वेस्टमेंट अभी मत करिएगा। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों को आज आपको अपने हेल्थ का ध्यान रखना होगा। बाकी चीज़ें तो ठीक रहने वाली हैं, बिजनेस, जॉब, फैमिली, फाइनेंस सब कुछ ठीक रहेगा, लेकिन आपकी हेल्थ आज थोड़ा सा प्रभावित होगी, तो स्वास्थ्य का ध्यान रखिए और महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप कर लीजिए। ओम त्र्यंबकम यजामहे वाला जो मंत्र है उसको जाप कर लीजिए। मांसाहार, मद्यपान यानी नॉनवेज और ड्रिंक्स, इनसे आज आप बचिए। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप जो भी डिसीजन लेंगे, चाहे वो आपकी फैमिली से जुड़ा हो या आपके बिजनेस, आपके जॉब से जुड़ा हो, हर मायने में आप सफल होने वाले हैं। आपका डिसीजन आपको कभी भी निराश नहीं होने देगा। आज जो आप डिसीजन करेंगे तो आपको उसका फायदा मिलेगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम दुर्वा बिल्व प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके लिए लाभकारी होगा। मांसाहार और मद्यपान के सेवन से आपको भी बचना चाहिए। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको अपने कार्यक्षेत्र में अपने सहकर्मियों के माध्यम से सराहना मिले, मान सम्मान मिले, ऐसे योग बनते हैं। आपके उच्चाधिकारी आपके काम की, आपके काम के तरीके की तारीफ करें, ऐसी स्थिति है। परिवार की तरफ से भी प्रसन्नता का माहौल रहेगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान श्री राम की पूजा आराधना करना, ओम रांग रामाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। इन्वेस्टमेंट अभी आपके लिए भी अच्छा नहीं है। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको अपने बातचीत करने के तरीके को थोड़ा सा सुधारना पड़ेगा। हो सकता है कि आप कोई बात बहुत कैजुअली कहें, बहुत साधारण बात आपने कही, लेकिन सामने वाले ने उस बात का गलत अर्थ ले लिया और आपस में झगड़ा हो जाए, विवाद हो जाए। तो बहुत साफ सुथरे तरीके से और बहुत सोच समझ करके नपा तुला बोलिए। बहुत ज़्यादा आज बात मत करिए, आपकी बात का गलत अर्थ निकाला जा सकता है। ओम दक्षाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। यात्रा करने से आप बचें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज की दिनचर्या में कुछ ऐसा होने वाला है जिससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिले। बिजनेस में या नौकरी में कोई नया आपको ऑफर मिल सकता है बिजनेस के एक्सपेंशन का, या जॉब में कोई बड़ी प्रोफाइल आपको कोई नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, तो इसके लिए आपको आज तैयार रहना चाहिए।
आज के दिन को शुभ बनाने के लिए गणेश चालीसा का पाठ करना आपके लिए हितकारी होगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज की दिनचर्या में थोड़ा सा आप कंफ्यूज रहेंगे अपने डिसीजंस लेने में, अपने काम को करने में। आज मन नहीं लगेगा, आज एकाग्रता यानी कंसंट्रेशन की कमी आप फील कर पाएंगे कि आज काम में मन ही नहीं लगेगा, कंसंट्रेशन बनेगा ही नहीं। तो ऐसी स्थिति में परिवार के साथ, इष्ट मित्रों के साथ थोड़ा सा एक हल्के माहौल में, खुशनुमा माहौल में समय व्यतीत करें, अपनी ऊर्जा को एकत्रित करें, कंसंट्रेशन दोबारा बना करके आप अपने काम में लगेंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। दुर्गा चालीसा का पाठ करके घर से निकलिए। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करिए क्योंकि आज लैक ऑफ कंसंट्रेशन है तो चोट चपेट, एक्सीडेंट, दुर्घटना हो सकती है। अपना ध्यान रखिए। तो मित्रों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। अब हम लोग चर्चा करेंगे आज के महा उपाय के बारे में। आप सभी दर्शकों ने ये जानना चाहा है कि कौन-कौन से ऐसे उपाय हैं जो साल भर में आने वाली जो भी 24 या 26 एकादशियां होती हैं उसमें आपको लाभ दे सकें। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे सरल उपाय बताने जा रहा हूं जिसको आप कभी भी किसी भी एकादशी पर इनमें से कोई भी एक उपाय कर सकते हैं। ये कुल सात उपाय मैं बता रहा हूं। आप चाहें तो ये सात के सातों कर सकते हैं या आपको जितना ठीक लगे, जितना आपसे हो सके, एक दो तीन चार, आप उतने उपाय करके फ़ायदा ले सकते हैं। यूँ तो हर महीने में, क्योंकि साल में बारह महीने होते हैं तो चौबीस एकादशियाँ होती हैं हर पक्ष में। जब मलमास लग जाता है, जिसको अधिक मास कहते हैं, जब वो तेरहवां महीना हर तीसरे साल ऐड होता है तो छब्बीस एकादशी हो जाती है, उसकी दो एकादशियाँ जुड़ जाती हैं। तो एकादशी पर किया जाने वाला कौन सा उपाय है जो आपको फायदा देगा, आइए जानते हैं। एकादशी को मुख्य रूप से भगवान विष्णु की पूजा आराधना की जाती है और उनको प्रसन्न करने के लिए व्रत इत्यादि करने का नियम है। मान्यता के अनुसार एकादशी की तिथि में भगवान विष्णु को कुछ खास चीजें अगर समर्पित की जाएं तो जातक की, साधक की समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती हैं और अंत में उसको वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। किसी भी एकादशी पर भगवान विष्णु को समर्पित की जाने वाली या इन इस विधि से, इन वस्तुओं से पूजा करने की जो क्रिया है, अगर आप इसको समझ करके इसका लाभ लेते हैं तो आपको फायदा जरूर मिलेगा। आइए जानते हैं क्या-क्या, कौन-कौन सी वो वस्तुएं और किन विधि से आपको किसी भी एकादशी में भगवान विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए। भगवान विष्णु को पीताम्बरधारी कहा गया है, इसलिए एकादशी की तिथि में पीले वस्त्र समर्पित करना और पीले वस्त्र धारण करके ही भगवान विष्णु की पूजा करना बहुत महात्म है। एकादशी पर भगवान विष्णु को गाय के दूध से बनी हुई खीर का भोग लगाना चाहिए। उसमें तुलसी दल यानी तुलसी के दो पत्ते भी डाल करके आप भोग समर्पित करें।
तीसरा उपाय यह है कि एकादशी की तिथि में भगवान विष्णु को पीले फल जैसे केले, आम, संतरा इत्यादि जो भी पीले फल हों उनका भोग आपको समर्पित करना चाहिए। बाद में इसे प्रसाद के रूप में इसका वितरण कर देना चाहिए। चौथा उपाय यह है कि एकादशी पर भगवान विष्णु को तुलसी की माला समर्पित करें। इससे आप भी भगवान, इससे भी भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। तुलसी की माला उनके गले में अगर कोई विष्णु जी की मूर्ति है तो उस पर डाल दीजिए, फोटो है तो उस पर आप डाल दीजिए। एकादशी पर भगवान विष्णु को भोग के रूप में पीले रंग की मिठाइयाँ, खासतौर पर पीला पेड़ा या खोए की बनी हुई जो पीली मिठाइयाँ होती हैं, वो अगर आप समर्पित करें तो भगवान विष्णु की कृपा बहुत आसानी से प्राप्त की जा सकती है। एकादशी की तिथि पर भगवान विष्णु को कमल का पुष्प या अन्य कोई भी पीले रंग का पुष्प चढ़ाना बहुत शुभ माना गया है। एकादशी पर भगवान विष्णु को कदम्ब या हर श्रृंगार का इत्र समर्पित करना चाहिए। इससे आपकी किसी भी प्रकार की मनोकामना जो है वो पूर्ण होती है। भगवान विष्णु ने स्वयं वर्णन किया कि एकादशी भगवान विष्णु के हृदय के समान उनको प्रिय है। जिस तरीके से किसी भी मनुष्य के शरीर में हृदय ही हमारा पूरी बॉडी का पंपिंग स्टेशन है, सब कुछ वही है, उसी तरीके से भगवान विष्णु ने हृदय की तुलना जो है एकादशी तिथि से की है कि एकादशी की जो तिथि है वो मेरा हृदय है। तो इस तिथि पर भगवान विष्णु की जो पूजा आराधना करता है वो उनको प्रसन्न करके उनकी कृपा बहुत आसानी से प्राप्त कर सकता है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आप सभी को ये छोटे-छोटे और बहुत ही प्रभावशाली, बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही कल्याणकारी टोटके बहुत पसंद आते होंगे। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, career की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा Vastu समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और Vastu शास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें Sharma.vaibhav@gmail.com पर।